हेलो गाईज मैं हूरितु वेलकम टू आर यूट्यूब चैनल तो आज हम आये हैं रंधंबोर अगर आप लोग भी रंधंबोर आना चाहते हैं तो आपके पास दो ओप्षिंस हैं पहला है बाई रोड जिसमें टाइम लगता है आठ से दस घंटे डिपेंड करता है आप कितन हैं सवाय विलाज में अगर आप ट्रेंग से आना चाह रहे हैं अगस्त क्रांती तेजस से तो आपका स्टेशन पड़ेगा सवाय माधुपुर्ण सुगाइज हम रात को दस बजे होटेल पूंचे थे हमने इस होटेल की बुकिंग बुकिंग डोट कॉम से की थी और जब हमने चेक आउट किया तो यहां के मैनेजर ने हमें रूम्स पर अच्छा खासा डिसकाउंट दिया था प्रोपर्टी भी काफी अच्छी है युनीक है और अगर रूम के साइज की बात की जाए तो काफी अच्छा रूम साइज है जैसा कि आप देख सकते है रूम काफी बड़ा है और अच्छा है और हमारे रूम फैर में ब्रेकफास्ट लंच और दिनर तीनों इंक्लियूडिट थे अगर आप रंधंबोर आ रहे हैं तो मैं डेफिनिटली रिकमेंट करूंगी कि आप सावाई विलाज में एक बार जरूर हुकें हाई कर दो कर दो क्ता surprise कर दो économique कर दो कर दो क sellers कर दो कि हमलोकर कर दो कर दो कर दो खब fella कि तो में और खए थाप आप इज वे की से दद्वैर आप गरायमी जा मिय अप बाइव सभी गराब के नित अिता हैं पहुंने फुरफ पर रच ते गर कालों कि अंतिते ही ब सीर्ट अ स्वेल यूर्चिया जा हैं गर फिस दो थैंनि को बाद़ है यह है गोबी यह सावाई विलास के अंदर यह है गोबी यह सावाई विलास के अंदर यह यह सावाई विलास के अंदर उन्होंने छोटी सी फार्मिंग की हुई है तो यह है पालक, यह टमाटर है उधर गोबी है इसमें मिर्च भी है और एक चाहिए यह सावाई वाला हो लोटस है फ्लास वो रहा है यह हमारे होटाइल के होटाइल में है यह लोटास के फ्लास और इस पॉल्ड में दख्स भी रहती है देको वो रही ब्लैक ब्लैक झाल